हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सर में बात करने वाले हैं तीसरा ओडीआई जो यहाँ से रहने वाला है, तीसरा ओडीआई, ठीक है। अब यहाँ से मौका है श्रीलंका के पास में सीरीज को विन करने का, क्योंकि दूसरे में उन्होंने हरा दिया, पहला टाई हो गया था। और इंडिया के पास में सीरीज तो विन नहीं कर सकते, अब या तो ये सीरीज ड्रॉ होगी आ, तो वही बस उनके पास में एक मैच बचा है जिसमें वो अगर जीत जाते हैं तो ड्रॉ कर सकते हैं। और मेरे को कहीं ना कहीं इस मैच में फीलिंग है कि इंडियन टीम बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके से इस मैच में विन कर सकती है। अब क्या इस मैच के रिलेटेड प्रेडिक्शंस है, क्या टीम्स बनती है और क्या सब चीज़ें रहेंगी, सब कुछ करने वाले हैं डिस्कस, तो वीडियो को आखिर तक देखना। और साथ ही साथ आपके लिए मैं एक ज़बरदस्त ऑफर भी लाया हूँ इस मैच में कि भाई आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पाँच पाँच टीम आप लगा सकते हो मेगा ग्रैंड लीग में, वो भी सिर्फ और सिर्फ एक रुपये में, और जीत सकते हो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त प्राइजेस सिर्फ एक रुपये में, ठीक है। तो अब कैसे जीतोगे और कहाँ खेलना है, कैसे है, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहना। और साथ ही साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाक से वो भी कर लो और बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना, ठीक है, ताकि आगे जाके कोई भी आप जो मैचेस है वो बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ, वीडियोस आप बिल्कुल मिस ना कर पाओ। चलते हैं ज़रा मैच के ऊपर। तीसरा ओडीआई खेला जाएगा, देखो ग्राउंड सेम ही रहने वाला, आर प्रेमदासा स्टेडियम, ढाई बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन, टू थर्टी। बाकी वन थर्टी सेवन मैचेस हो चुके हैं, अस्सी जीते बैटिंग फर्स्ट ने, फिफ्टी सेवन जीते बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने। एक मैच यहाँ पर टाई रहा है, दो सौ बयालीस का यहाँ पर एवरेज स्कोर देखने को मिल जाता है, दो सौ से नीचे तेईस बार और दो सौ से ढाई सौ के बीच में फिफ्टी थ्री टाइम्स यहाँ पर स्कोर बना है, जो अभी तक भी टू दो सौ से ढाई सौ के बीच में जो स्कोर है वो हमें देखने को मिल रहा है अभी बाकी दो मैचेस में भी। अब उसके बाद में बाकी देखो मैचेस की बात की जाए विकेट्स की, तो ऑब्वियसली पिछले दोनों मैचेस, ठीक है, इस अगर मैं एक मैच को छोड़ दूं जहां पर बराबर बराबर विकेट्स है, तो इवन ग्यारह जनवरी वाला मैच देख लो, दो विकेट पेस के, दस विकेट स्पिन के। दो अगस्त को जो मैच हुआ उसमें भाई तेरह विकेट स्पिन के थे, पांच विकेट पेस के थे। और उसके बाद में अगर देखा जाए पिछला मैच तो एक विकेट ही मात्र पेस का था जो सिराज ने लिया था, उसके अलावा पंद्रह विकेट क्लियर स्पिन के यहाँ से देखने को मिले थे। तो कहीं ना कहीं वो स्पिन टू विन वाला जादू यहाँ पर चल रहा है और आज के लिए हो सकता है, मेरे को लग रहा है इंडियन टीम की तरफ से श्रेयस अय्यर भी बॉलिंग कराने उतरेगा आज के लिए। बाकी देखो ऐसा है कि सत्रह विकेट पेस के, छियालीस विकेट स्पिन के पिछले चारों मैचेस में, जिसमें कि स्पिनर के दोनों इनिंग में भाई अच्छे हैं, इवन पेसर्स के भी विकेट दोनों इनिंग में। अब विकेट दोनों इनिंग में रहते हैं, बट बात यह कि लेते स्पिनर है। उसके बाद में आते हैं ज़रा आगे निकलकर, यहाँ से जो श्रीलंका की तरफ से आपको प्लेइंग इलेवन देखने को मिल सकती है, तो श्रीलंका के प्लेइंग इलेवन में क्या है वो ज़रा देख लेते हैं। तो यहाँ से हमें देखने को मिल जाएंगे पाथुम निशानका zero fifty six twenty six thirty two, ऐसा मतलब फॉर्म ठीक थी, पिछले में जीरो पर आउट हुए। उसके बाद में अविष्का फर्नांडो चालीस इन्होंने बनाए, उसके अलावा एक ग्यारह फिफ्टी टू। अब ये ऐसा खिलाड़ी है जो एक, एक बार रन बनाते हैं तो अगले मैच में पंद्रह बीस पे आउट हो जाता है। अविष्का फर्नांडो तो मेरे को बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं रहेंगी, हो सकता है सिराज वापस शुरुआत में इनको आउट कर दे। पाथुम निशानका मेरे को लगता है बीस पच्चीस बना सकता है, इवन थोड़ा उससे ज़्यादा। उसके बाद में कुशल मेंडिस है, पहले में चौदह, दूसरे में इनके नाम तीस थे। बाकी फॉर्म ठीक है इनका भी।
पर दिक्कत वही है, सबसे बड़ा खतरा जो है वो सिराजी फिलहाल के लिए रहते हैं इन दोनों के लिए। उसके बाद में यहाँ से सदीरा समारा विक्रमा ऑब्वियसली अच्छी फॉर्म में है नहीं। चरित असलान का 25 रन तीन विकेट, 14 रन तीन विकेट, 0 14 0, तो फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। बट पिछले दो मैचेस में और पिछले मैच में तो चरित असलान का जब मैंने पिक किया था आपको क्लियरली बोला भी था कि इसको क्यों ले रहा हूँ, इसको सिर्फ इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि बॉलिंग करा रहा है और विकेट निकाल रहा है। बैटिंग से मेरे को बहुत ज़्यादा इससे उम्मीदें हैं नहीं। और देखो पहले में 14, दूसरे में रन थे इसके नाम 25, और आज के लिए भी सिर्फ इसीलिए ले रहा हूँ कि बॉलिंग अच्छी कर रहा है और विकेट निकाल रहा है, ठीक है, इस वजह से। आ, बाकी उसके बाद में जनित लियानागे है, फिलहाल के लिए इनकी तरफ से बॉलिंग हो नहीं रही है, और ऐसा बैटर तो जनित लियानागे फिर स्मॉल लीग के लिए तो क्या मैं बोलूँगा ग्रैंड लीग के लिए भी उतना बेहतर नहीं बनता है। दोनों वेला लगे हैं, बट जीएल वगैरह में किसी एक टीम में ज़रूर आप ट्राई कर सकते हो। कभी कभार लियानागे ना बहुत अच्छा खेल जाता है, कभी कभार। दुनित वेला लगे देख लो विकेट, अब बैटिंग से पिछले में रन बना गया, बट आप विकेट देख लो यहाँ से। आप पिछले में उससे पहले 62 रन दो विकेट थे और उससे आगे में जीरो विकेट। बोला भी था ना कि वेला लगे इंडिया के अगेंस्ट में एक मैच में अच्छा कर रही है, अगले में नहीं चलता है। बट चूंकि भाई देखो ऐसा है कि यहाँ पर स्पिन बढ़िया कर रही है तो आज के लिए चाहो तो आप दुनित वेल्लालगे को प्रेफर कर सकते हो। कामिंदु मेंडिस को खिलाया गया, बट बहुत नीचे इनका बैटिंग ऑर्डर रखा, 40 रन उन्होंने बनाए थे, विकेट इनके नाम जीरो थे, विकेट इनके नाम फिलहाल के लिए जीरो ही रहे हैं। और बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे है तो स्मॉल लीग के लिए तो देखो ऐसा है कि उतना बेहतर ऑप्शन बनेगा नहीं, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि कामिंदु मेंडिस पूरे 10 ओवर डालकर जा रहे हैं, और भी इससे कमी कराते हैं। उसके बाद में पेस बॉलिंग में असीता फर्नांडो रहते हैं, जिनके नाम वही एक एक विकेट है। रिसेंट में धन अकेला धनंजय की उतनी अच्छी बॉलिंग रही नहीं है, इनके नाम एक विकेट और जीरो देखने को मिला है। और जेफरे वेंडर से तो मैं बोलूँगा रिसेंट फॉर्म की ज़रूरत ही नहीं है, भाई ने आते ही छः विकेट निकाल दिए, जो कि इनफ है इनको टीम में रखने के लिए। और साथ में एक चीज़ और कि लेग ब्रेक बॉलर है, और चाहे मेंस टीम हो चाहे वुमेन्स हो, मैं बोलूँगा ये लेग ब्रेक बॉलर बड़े परेशान करते हैं इंडियन टीम को। तो रहते हैं श्रीलंका की तरफ से प्लेइंग इलेवन। बाकी बेंच की बात की जाए तो भाई देखो बेंच में है मोहम्मद सिराज, जो कि जीरो विकेट, मतलब पहला ओडीआई खेला था फिर बाहर बैठा दिया गया। उसके बाद में यहाँ से महीश तीक्षणा है तीन विकेट, एहसान मलिंगा एक विकेट के साथ में, निशान मधुशा का बीस और करुणा रत्ने का रिसेंट है अड़तीस रन एक विकेट नौ रन जीरो। तो बाकी देखो इनमें से ना तीक्षणा एक ऐसा ऑप्शन है, और क्या बोलते हैं कहाँ चला गया, एक एहसान मलिंगा रिस्क लेने के लिए, तीक्षणा टू बी सेफ। तो ये दो ऐसे खिलाड़ी हैं जो हो सकता है प्लेइंग इलेवन में आए और यहाँ से आ, मतलब लेना इनको ठीक रहेगा, बट चांसेस इनके कमी रहेंगे मोस्ट प्रॉब्ली, क्योंकि श्रीलंका विन, पहला मैच टाई दूसरा मैच विन, तो भाई चेंजेस उम्मीद तो कमी रहेगी। आ, क्योंकि अब ऐसा नहीं होने वाला है कि भाई असीता फर्नांडो को भी बाहर करके एक अलग से स्पिन को ले आए तीक्षणा को, सारे स्पिनर तो नहीं खिलाना चाहेंगे, एक पेसर तो एटलीस्ट ये टीम में रखना चाहेंगे, तो कहीं ना कहीं उस वजह से आते हैं ज़रा आगे निकल कर, नेक्स्ट निकल कर यहाँ से जो इंडियन टीम की प्लेइंग इलेवन रहती है। बट उससे पहले आपको मैं जो ऑफर के बारे में बता रहा था वो है देखो My11Circle का, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, सबसे पहले तो जाके डाउनलोड कर लेना। अब यहाँ पर आप रजिस्टर करने के बाद में एक घंटे के अंदर अंदर ही बता रहा हूँ, एक घंटे के अंदर अंदर आप ज्वाइन करते हो मेगा ग्रैंड लीग, तो भाई आपको जो एंटर फीस मिलेगी वो सिर्फ और सिर्फ एक रुपये मिलने वाली है। तो पाँच टीम आप लगा सकते हो एक एक रुपये में, उसके बाद एंटर फीस बढ़ जाएगी।
ठीक है। तो पांच आप टीम लगा सकते हो एक एक रुपए में, तो हो ना ज़बरदस्त। और जीतने के लिए यहाँ पर जो प्राइजेज है वो भी बहुत ज़्यादा बढ़िया रहने वाले हैं, क्योंकि आप यहाँ पर भाई विन कर सकते हो एसयूवी गाड़ी, ठीक है। एक रुपए में सोचो अगर विन कर गए तो क्या ही बात, फिर तो ज़बरदस्त तरीके से। और भी बहुत सारे कैश प्राइज और भी प्राइजेस यहाँ पर रहने वाले हैं, तो बस बिल्कुल नहीं करना है। और साथ ही साथ आपको ना आपके पहले deposit पर ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा कैश भी मिलेगा। नहीं समझे, बताता हूँ। देखो जैसे आपने हज़ार रुपये deposit किया तो आपके वॉलेट में आएगा बारह सौ रुपये, बीस परसेंट एक्स्ट्रा बढ़कर, ठीक है। और ये बीस परसेंट को आप कैसे भी कहीं भी कहीं भी कैसे भी यूज़ कर सकते हो। मतलब ये समझ लो आपके बारह सौ रुपये deposit हुआ है, ठीक है। आप deposit करोगे सिर्फ हज़ार, बट बीस परसेंट एक्स्ट्रा बढ़ के ऐड होगा, तो ये हुई ना बात। और बस इसका ध्यान रखना है कि ये जो deposit है उसमें कोड आपको यूज़ करना है, और वो कोड जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो वो ज़रूर चेकआउट कर लेना। और साथ ही साथ यहाँ पर आपके लिए पंद्रह सौ रुपये का कैश बोनस भी रखा गया है, तो बस बिल्कुल नहीं करना है, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। एकदम जल्दी जल्दी जाके डाउनलोड कर लेना My11Circle को, डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा लिंक। इंडिया के प्लेइंग इलेवन की बात करें तो आपको रोहित शर्मा देखने को मिल जाता है, शुभमन गिल है, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, के एल राहुल। अब देखो भाई, चाहे इंडियन टीम चली है अभी तक या नहीं चली है, बट जो हम टीम बनाने जाएंगे स्मॉल लीग की, तो वो कहीं ना कहीं वो इंडिया के फेवर में ही बनानी है, श्रीलंका के फेवर में नहीं जा सकती, क्योंकि श्रीलंका जीती तो है, बट अगर आपने पहला मैच देखा टाई हुआ, निशान का उस मैच में अच्छा किए थे, ठीक है। उस मैच में यहाँ से जो बॉलर्स हैं दुनित वेला लगे, उन्होंने बढ़िया किया था, और एक और बॉलर का आंसर था, उन्होंने अच्छा किया था, चरित असलान का, ठीक है। तीन खिलाड़ियों के दम पे टीम ने टाई किया। दूसरा मैच जेफरे वेंडरसे ने बहुत अच्छा किया, चरित असलानका ने बहुत अच्छा किया, कुशल मेंडिस और अविष्का फर्नांडो के थोड़े से रन आ गए, ठीक है, और दुनित वेला के दो रन से। तो कुल मिला के इनकी तरफ से प्लेयर चार ही चले, ठीक है, जीत जरूर गए बट प्लेयर चार ही चले, तो भाई आप उनके सात खिलाड़ी या आठ खिलाड़ी ज़बरदस्ती पिक नहीं कर सकते जिन्होंने अच्छा किया भी नहीं है। तो कहीं ना कहीं वो टीम इंडिया के फेवर में ही बनेगी, आ, इंडिया के ही सात से आठ खिलाड़ी लेके। तो बाकी देखो रोहित शर्मा भी इंपॉर्टेंट है, फिलहाल के लिए अच्छा भी कर रहे हैं। उसके बाद में शुभमन गिल है, पैंतीस उन्होंने बनाए, और मेरे को लग रहा है कि शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर हो सकता है इस मैच में बॉलिंग करा दे, आ, क्योंकि कहीं ना कहीं इंडिया को पता चलेगा कि पेस बॉलर से फ़ायदा नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर स्पिनर ही सबसे ज़्यादा एकदम रंग लाएंगे मेहनत पर। आ, Virat Kohli obviously must pick बनेगा, रिस्क लेना हो तो सीवीसी बना लेना, बाकी ले तो ज़रूर लेना टीम में। उसके बाद में बारी आती है केएल राहुल, श्रेयस अय्यर के। विकेट कीपर सेक्शन में ना कुशल मेंडिस अगर ड्रॉप करे तो केएल राहुल रख लो, अदरवाइज कुशल मेंडिस रख लेना। श्रेयस अय्यर मैं थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी टाइप रहूंगा, तेईस और सात पिछले दो मैच में इनके नाम क्योंकि रन रहे हैं। उसके अलावा अक्षर पटेल अच्छा कर रहे हैं, ऑब्वियसली मस्ट पिक है, और एक सीवीसी ऑप्शन भी यहाँ से अक्षर पटेल बनता है क्योंकि रन और साथ में विकेट इनकी तरफ से सही रहे। शिवम दुबे पहले मैच में पच्चीस रन एक विकेट, दूसरा में जीरो रन जीरो विकेट। उसके बाद में वॉशिंगटन सुंदर ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बनेगा। दोनों मैचेस में अभी तक परफॉर्मेंस ठीक रहा है, दो मैच में कुल मिला के बीस रन चार विकेट है वॉशिंगटन सुंदर के। अर्शदीप सिंह की बॉलिंग भी आ, सही रही है। हाँ, अगर एक पेस बॉलर ले रहे हो तो सिराज या अर्शदीप दोनों में से किसी की भी आ, किसी के भी साथ में आप जा सकते हो। उसके बाद में है कुलदीप यादव जो ऑब्वियसली मस्ट पिक यहाँ से टीम में रहने वाला है। तो ये हो जाती है इंडिया की प्लेइंग इलेवन, जिसमें आपको सिराज, कुलदीप, अर्शदीप, सुंदर, अक्षर पटेल, पांच बॉलर तो ये हो जाते हैं, छठा बॉलर दुबे रहने वाला है और सातवां जो मेरे को लग रहा है कि श्रेयस अय्यर या इवन रोहित शर्मा ने पिछले मैच में थोड़ी सी बॉलिंग की थी तो हो सकता है वही बॉलिंग करते हुए आपको नजर आ जाए, ठीक है। आ, बाकी हर्षित राणा है, ऋषभ पंत है, रियान पराग, खलील अहमद। अब एक चेंज जो मेरे को लगता है कि मे बी शिवम दुबे की जगह पर आपको ऋषभ पंत खेलता हुआ नजर आ जाए, चांसेस थोड़े से कम है बट हाँ ये थोड़ा सा एक रहेगा जरूर, क्योंकि शिवम दुबे ने बैटिंग से पहले मैच में पच्चीस, दूसरे में जीरो। उसके बाद में आते हैं यहाँ से नेक्स्ट निकल कर टीम वेन्यू स्टैट्स के ऊपर। तो श्रीलंका ने सॉरी इंडिया ने खेले इस ग्राउंड पर 52 मैचेस, 26 उन्होंने जीते हैं, इक्कीस हारे हैं, एक मैच ऐसा है जो टाई रहा है, चार मैच ऐसे हैं जो नो रिजल्ट रहे हैं। वहीं श्रीलंका ने खेले 129 मैचेस, जिसमें उन्होंने भाई जीते हैं 79 मैचेस, हारे हैं 41, एक मैच ऐसा है जो उनका टाई रहा है, आठ मैच ऐसे हैं जो उनके नो रिजल्ट रहे। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं यहाँ से भाई अपने वेन्यू लीडर्स के ऊपर। तो कुशल मेंडिस हमें देखने को मिल जाते हैं 49.52 के एवरेज के साथ में। उसका बाद में विराट कोहली है 12 मैचेस में 682 रन है, 85 का एवरेज। असलान का 17 मैच 681 रन है 45 के एवरेज के साथ में। अविष्का फर्नांडो 14 मैच 435 रन है, 31 के एवरेज है। रोहित शर्मा 14 इनिंग में भाई 427 रन है, 32 का एवरेज। रोहित शर्मा का एवरेज ना थोड़ा सा बढ़ गया है पिछले दोनों मैचेस में अच्छा करके, वरना इस ग्राउंड पर उतना अच्छा था नहीं। पाथुम निशांका 9 मैच में 285, 31 के एवरेज के साथ में। सदीरा समारा विक्रमा 10 मैच 293, 32 का एवरेज है। और शुभमन गिल का एवरेज इस ग्राउंड पर रहता है भाई 55 का। 6 इनिंग में अब तक 276 रन बना चुका है, 121 इसका हाईएस्ट है। विकेट्स की बात करें, अकेले धनंजय 11 इनिंग में 20, तीक्षणा के नाम 9 मैच में 17, इनकेस अगर खेले तीक्षणा डेफिनेटली एक अच्छा पिक है। उसके बाद में कुलदीप यादव 9 मैच में 17 विकेट है, वेला लगे के नाम 9 मैच में 14 विकेट्स है, मोहम्मद सिराज 5 मैच में 9 विकेट, असलानका के नाम 9 मैच में 11 और जेफरे वैंडरसे के नाम 5 मैच में यहाँ से 13 विकेट्स हमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आता है वैंडरसे के नाम इससे पहले 4 मैच में 7 विकेट भी थे, तो बॉलर तो मतलब अगेंस्ट इंडिया अच्छा तो रहा है परफॉर्मेंस। हेड टू हेड की बात करें one seventy, one seventy matches 58 Sri Lanka ने जीते, 99 इंडिया ने। ये 100 का आंकड़ा ही नहीं हो पा रहा है, पहला मैच भी गया दूसरा भी गया, 11 मैच नो रिजल्ट, 2 रहे टाई। और हेड टू हेड में रनों की बात करें तो फिर 61 का एवरेज ऑब्वियसली विराट कोहली का रहता है यहाँ से। आ, रोहित शर्मा 52 इनिंग में 1986 रन है, 46 का एवरेज के साथ में। शुभमन गिल का एवरेज है 56 का। श्रेयस अय्यर 9 मैच में 368 एवरेज है 40। केएल राहुल का थोड़ा सा खराब है, 11 मैच में 340 रन और सिर्फ 34 के एवरेज के साथ में। उसके बाद में कुशल मेंडिस 14 इनिंग 264 18 का एवरेज है। अविष्का फर्नांडो 9 मैच में 246 27 के एवरेज के साथ में। असलान का 11 मैच 228 बीस के एवरेज के साथ में हमें देखने को मिल जाता है हेड टू हेड में। वहीं अगर विकेट्स की बात करें तो फिर सिराज, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव तीनों के नाम है इक्कीस इक्कीस विकेट्स और तीनों भाई टॉप थ्री विकेट टेकर्स हैं। और उसके बाद में अकेले धनंजय दस इनिंग में पंद्रह विकेट है, असलान का भी पाँच मैच में दस विकेट पे आ चुका है, सोचो अभी के लिए। वेला लगे के नाम छः मैच में सात विकेट है और वेंडरसे के नाम दो मैच में छः विकेट है, ठीक है। वेला लगे के नाम छः मैच में सात विकेट देख तो रहे हो, बट ये एक ही मैच के विकेट से एक तरीके से सारे गए, दो मैच के एक्चुअली, बाकी मैचेस में तो वेला लगे विकेटलेस गए। वहीं अगर बात की जाए यहाँ से भाई अपने प्लेयर बैटल की, रोहित शर्मा अगेंस्ट करुणारत्ने दो बार आउट हो चुके हैं, अगेंस्ट वेला लगे दो बार, अक्षर पटेल को असलानका ने दो बार आउट किया और शुभमन गिल को शुभमन भी अगेंस्ट वेला लगे यहाँ से दो बार विकेट गंवा चुका है। वहीं कुशल मेंडिस अगेंस्ट सिराज चार बार आउट हुआ है, अविष्का फर्नांडो अगेंस्ट सिराज चार बार आउट हुआ है, सदीरा समारा विक्रमा अगेंस्ट सिराज दो बार आउट हो चुका है और दो बार अक्षर पटेल ने किया है। सदीरा ना अगेंस्ट अक्षर पटेल चला नहीं है बिल्कुल भी, उन्नीस रन, उन्नीस बॉल में मात्र दो रन है। असलान का अगेंस्ट कुलदीप यादव तीन बार आउट हो चुका है और पाथुम निशान का अगेंस्ट सिराज यहाँ से जो है वो दो बार आउट हो चुका है। अब अगर आगे बात करें यहाँ से भाई अपनी टीम की, टीम क्या बन सकती है, देखो टीम में मैंने रखा है के एल राहुल को, आ, उसके बाद में असलान का है, पाथुम निशान का, रोहित शर्मा, विराट कोहली, वेला लगे, सुंदर, अक्षर पटेल, अर्शदीप, कुलदीप और यहाँ से वेंडर से। आ, तो ये हो जाती है फिलहाल के लिए टीम, जिसमें भाई मैंने तीन तो इनके बॉलर रख लिए जो तकरीबन पच्चीस से तीस ओवर डालने वाले, ठीक है। तो इसी वजह से फिर और कोई बॉलर को नहीं रखा मैंने श्रीलंका की तरफ से। बाकी कैप्टन किया रोहित शर्मा को, वाइस कैप्टन विराट कोहली। अब यहाँ से एक चेंज कर सकते हो आप, कैप्टन रोहित शर्मा के साथ में वाइस कैप्टन ना अक्षर पटेल भी एक अच्छा ऑप्शन बनता है अगर आप ट्राई करना चाहो, या फिर अगर किसी बॉलर के साथ में रिस्क लेना चाहो कुलदीप यादव के साथ में तो जा सकते हो, अदरवाइज अक्षर पटेल भी काफ़ी एक सेफ ऑप्शन बनेगा टीम के लिए वाइस कैप्टन करने के लिए। तो ये जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्दी।